आज की वीडियो में हम Organization Of Coelom को देखने वाले हैं। देखिए सिलोम को कुछ लोग सिलोम पढ़ते हैं, कुछ लोग कोइलोम पढ़ते हैं। आपको इसके प्रोनाउंसिएशन से उतना खास मतलब नहीं होना चाहिए, आपको इस तरीके से पढ़ना है ताकि इसकी वर्ड मीनिंग क्लियर हो जाए। तो कोइलोम बोलने से वर्ड मीनिंग बड़ी आसानी से क्लियर होती है। को ई लो म, देखिए सी ओ को ई एल ओ एम लोम, तो इस वजह से आप कोइलोम पढ़ सकते हैं, बाकी इसे नॉर्मली हम सीलोम पढ़ते हैं। तो बस यहीं पे इसकी कहानी खत्म करते हैं। अब समझते हैं कि क्या है Organization Of Coelom. तो सबसे पहले अगर इसके वर्ड को भी ध्यान से देखें तो यानी कि सिलोम का ऑर्गेनाइजेशन, इसे ही हमें देखना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो मन में क्वेश्चन यही आएगा कि सिलोम क्या होता है, ये सिलोम जो ये वर्ड है ये क्या है, ये कहना क्या चाह रहा है, तो पहले ये समझते हैं। तो देखिए जो आपका ये जो सीलोम है ये एक ग्रीक वर्ड है, ठीक है, ग्रीक वर्ड है, यहाँ का वर्ड नहीं है, ये ग्रीक वर्ड से लिया गया है और जिसका मतलब होता है कैविटी या कह सकते हैं बॉडी कैविटी, ठीक है। तो इसी वजह से जो सिलोम है उसे बॉडी कैविटी के भी नाम से जाना जाता है, या कह सकते हैं कि जो आपका सिलोम है वो बॉडी कैविटी की तरफ इंडिकेट करता है। यानी कि सिंपल सी बात है कि ज़्यादातर एनिमल्स के अंदर जो आपकी बॉडी कैविटी होती है प्रेजेंट होती है, या कह सकते हैं जो आपका सीलोम होता है वो प्रेजेंट होता है। तो उम्मीद करता हूं ये बात समझ गए होंगे। तो सीलोम या बॉडी कैविटी आप कह सकते हैं कि एक ही चीज़ है। अब बात आई कि फिर ये बॉडी कैविटी या सीलोम करते क्या हैं, ठीक है, या ये होता क्या है। तो समझिए कि बॉडी कैविटी होती क्या है, क्योंकि ये वर्ड बार-बार आएगा। देखिए body cavity is a fluid filled space inside the body that holds and protect internal organs, ठीक है, यानी बात समझ गए होंगे, यानी कि हमारी बॉडी के अंदर का वह स्पेस, ठीक है, हमारी जो बॉडी है उसके अंदर प्रेजेंट वह स्पेस जहां पे आपके इंटरनल ऑर्गन रहते हों, वो उस इंटरनल ऑर्गन को प्रोटेक्ट करने का काम करता हो और उसमें वाइट कलर का फ्लूइड हो। यानी कि आप इस तरीके से कह सकते हैं कि बॉडी के अंदर का वह स्पेस जहां एक वाइट फ्लूइड भरा होता है और यहीं पे इंटरनल ऑर्गन रहते हैं और उनकी प्रोटेक्शन का काम भी यही करता है। यानी कि बॉडी कैविटी के अंतर्गत फ्लूइड होता है, वो फ्लूइड से भरा हुआ होता है और इसी फ्लूइड में आपका इंटरनल ऑर्गन पड़े रहते हैं। तो अगर हम आपसे पूछें कि मोटा-मोटा आपने क्या समझा, तो आप कह सकते हैं कि मोटा-मोटा हमने ये समझा कि बॉडी कैविटी एक जगह है, एक खाली जगह है जहां पे आपके इंटरनल ऑर्गन उसी में पड़े रहते हैं और ये बॉडी कैविटी ही उनकी सुरक्षा का काम करती है, उनकी रक्षा का काम करती है। उसी इंटरनल ऑर्गन के साथ ही साथ उस पर वाइट कलर का फ्लूइड भी भरा होता है। सिंपल सी बात है, इतना तो कोई कॉम्प्लिकेटेड है नहीं। तो यही इसी वजह से तो हमें पता हो गया, अगर हमने बॉडी कैविटी समझ लिया तो यही सिलोम भी है। तो यानी कि हम सिलोम समझे या बॉडी कैविटी समझे, हमने एक तरीके से ये टॉपिक क्लियर कर लिया। अब एक वर्ड और है जो बार बार आएगा जिसका नाम है मेटाजॉन्स, ठीक है। अब आप कहेंगे ये क्या है, मेटाजॉन्स क्या है, पहले उसे भी समझिए कि ये कैसे बार बार आएगा। देखिए, कहा जाता है कि जो आपका बॉडी कैविटी है वो ज़्यादातर एनिमल्स के अंदर पाया जाता है, या कभी-कभी आपको इस तरीके से भी लिखा हुआ मिल जाता है कि बॉडी कैविटी जो है या सीलोम जो है वो मेटाजॉन्स के अंदर पाया जाता है। तो बात आती है, चलिए एनिमल कहता है तो हमें समझ में आ गया कि चलिए ठीक है जानवर यानी कि हम लोगों या जानवर के अंदर पाया जाता है, लेकिन ये मेटाजॉन्स क्या कह रहा है? अगर एनिमल ना कह के मेटाजॉन्स कह दे, और मैं आपको दोनों तरीके से आपको लिख के नोट्स प्रोवाइड करवाऊंगा ताकि आपका दिमाग और विकसित हो, चीज़ें और अच्छे से समझ में आए, मन में कोई डाउट ना हो। कल को कोई मेटाजॉन्स कह दे तो आपके मन में कोई डाउट ना आ जाए। तो इस वजह से मेटाजॉन्स को समझिए। देखिए मेटाजॉन्स क्या होता है, यही कुछ दो तीन वर्ड हैं जिनको समझ लिया तो फिर लाइफ जिंगा लाला, ये पूरी टॉपिक खत्म हो जाएगी। इसमें कुछ है ही नहीं, कुछ ऐसा खास है ही नहीं जो आपको बहुत दिक्कत दे, ठीक है। समझिए मेटाजॉन्स का मतलब क्या होता है कि ऐसे एनिमल जिनमें एम्ब्रियो के डेवलपमेंट के दौरान, जो हमारा एम्ब्रियो यानी कि भ्रूण होता है, यानी कि जब हम मतलब प्यार करते हैं, प्यार करने से जाइगोट बनता है, जाइगोट से आपके एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है, तो जब उस एम्ब्रियो का डेवलपमेंट हो रहा होता है उसी दौरान अगर थ्री लेयर्स का फॉर्मेशन होता है तो ऐसे एनिमल्स को ही मेटाजॉन्स कहते हैं। या इसी चीज को ऐसे कह सकते हैं कि एनिमल्स जिनमें थ्री लेयर्स का फॉर्मेशन होता है एम्ब्रियो डेवलपमेंट के दौरान, ऐसे एनिमल्स ही क्या होते हैं, मेटाजॉन्स होते हैं, ठीक है। यानी कि ऐसे एनिमल जिनमें थ्री लेयर्स का फॉर्मेशन एम्ब्रियो डेवलपमेंट के दौरान ही होता है, ऐसे जो आपके एनिमल्स होते हैं या ऐसे जो जीव होते हैं उनको मेटाजॉन्स कहते हैं। जो थ्री लेयर्स बनते हैं उनके नाम भी सुन लीजिए। तो आपको सामने फिगर है, दिख रहा होगा, जो सबसे बाहरी लेयर होती है उसको कहते हैं हम एक्टोडर्म, जो बीच वाली लेयर होती है उसको कहते हैं मीसोडर्म, और जो सबसे अंदर की अंदर वाली लेयर है उसको कहते हैं एंडोडर्म। तो एक्टो का मतलब हो गया बाहर, एक्टोडर्म यानी कि सबसे बाहरी लेयर जो हमारी स्किन नहीं होती है सबसे ऊपर वाली लेयर, उसी लेयर की बात चल रही है। तो जो जो थ्री लेयर्स जो डेवलप होता है एम्ब्रियो के डेवलपमेंट के दौरान, वो लेयर्स यही हैं। कौन कौन सा? सबसे बाहरी लेयर को एक्टोडर्म कहते हैं, जो सबसे अंदर वाली लेयर है उसको एंडोडर्म कहते हैं, जो सबसे बाहरी लेयर है वो जो स्किन वाली लेयर है उसी लेयर की बात चल रही है, उसी लेयर को एक्टोडर्म कहते हैं।
अब इस लेयर के अंदर हमारी मसल्स होते हैं, तो उस मसल्स वाली लेयर को मीसोडर्म कहते हैं, और जो सबसे अंदर की लेयर है उसे भैया हम प्यार से इंडोडर्म कहते हैं। इंडो का मतलब ही आपको समझ में आ गया। तो बस इस टॉपिक को समझ लिया, आपका समझ लीजिए समझना चरितार्थ हो गया, यानी कि आपको चीज़ों बहुत अच्छे से समझ में आ गई। अब आपको कोई कठिनाई होगी ही नहीं इस टॉपिक में। तो हमने दो चीज़ समझ ली, बॉडी कैविटी क्या होती है, बॉडी के अंदर का वह स्पेस, वह स्पेस जहां पर इंटरनल ऑर्गन होते हैं, साथ ही साथ उसमें वो सफ़ेद वाला फ्लूइड होता है, और यही उस इंटरनल ऑर्गन को प्रोटेक्ट करने का भी काम करता है। तो ये था बॉडी कैविटी। मेटाजॉन्स क्या है? मेटाजॉन्स को अगर हम मोटा मोटा कहना चाहें तो कह सकते हैं कि ऐसे एनिमल जिसमें थ्री लेयर्स पाए जाते हैं। हम्म, सिंपल सी बात है, ऐसे एनिमल जिनमें थ्री लेयर पाए जाते हैं। कौन कौन सी लेयर हमें पता है, एक्टोडर्म, मीसोडर्म और इंडोडर्म। खत्म, सिंपल सी बात थी। तो ये दो चीज़ हमने मोटा मोटा समझ ली। अब बात आएगी कि ये जो सिलोम है या ये जो बॉडी कैविटी है ये प्रेजेंट कहाँ पे होती है। अब बताइए, अब आपकी चालाकी अभी निकल जाएगी। अब बताइए कहाँ प्रेजेंट होते हैं। हम बताएंगे ना भाई, क्यों नहीं बताएंगे, बहुत क्लियरली बताएंगे, फिगर दिखा के बताएंगे तो और ज़्यादा क्लियर समझ में आएगा। वैसे तो हम बोलने को बोल देंगे कि एलिमेंट्री कैनाल और बॉडी वॉल के बीच में आपका सिलोम प्रेजेंट होता है। अब ये सुन के आप खुश भी हो जाएंगे, जब बाद में पढ़ने जाएंगे ना और अगर इसको समझने की कोशिश करेंगे तब आपकी बुद्धि हरियाणा स्टार्ट होगी। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि एलिमेंट्री कैनाल वर्ड सुनते ही हमारे मन में सबसे पहले एलिमेंट्री कैनाल यानी कि जो हमारा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है वो आता है। उसमें चीज़ें हमको समझ में नहीं आती है कि इसमें ये सिलोन प्रेजेंट कहाँ पे है, और ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन और जो लार्ज इंटेस्टाइन वाला सिलोम है उसकी बात चल रही है, क्या कह रहे हैं, ऐसे में माथा घूमने लगता है कि क्या कहना क्या चाह रहे हैं। तो मैं आपको बिल्कुल फिगर से समझाऊंगा, एकदम डाउट बचेगा ही नहीं। देखिए फिगर में दिख रहा है आपको, ये है आपका जो सबसे अंदर वाली जो आपकी ये लेयर है, यही है आपका एलिमेंट्री कैनाल। और जो सबसे बाहरी लेयर होती है यानी कि जो आपका इंडोडर्म है, यानी सॉरी एक्टोडर्म है, वही क्या आपकी बाहरी लेयर है। तो बॉडी वॉल का मतलब क्या हो गया, सबसे बाहरी लेयर। तो बॉडी वॉल और एलिमेंट्री कैनाल के बीच का ये जो पार्ट है यही सिलोम कहलाता है। तो हमने अभी अभी आपको डेफिनेशन में यही ना कहा कि एलिमेंट्री कैनाल और बॉडी वॉल के बीच में आपका सिलोम प्रेजेंट होता है। बात खत्म। अब भैया इसके बाद भी कोई मन में डाउट बच जाए तो हमसे कहिएगा, हम दूसरा तरीका ट्राई करेंगे। लेकिन ये कहने से पहले आप एक बार वीडियो को फिर से देखिएगा। उम्मीद हमारी पूरी यही है कि आपके मन में डाउट नहीं बचेगा। कोई डाउट रह जाए तो हम है ना यार, हमसे कहिए, हम बताएंगे ना। आगे चलते हैं।
तो देखिए ये हमने पूरा अच्छे से सिलोम को समझा। अब जरा इसके आगे की तरफ बढ़ते हैं, कितनी देर हम सिलोम को ही समझते रहेंगे। डेफिनेशन भी हमने समझा दी, आपने डेफिनेशन भी देख लिया, हिंदी इंग्लिश बोथ लैंग्वेज में है, जिसको जो भी पसंद आता है उसको अडॉप्ट कर लीजिए। अब आगे चलते हैं थोड़ा। अब हम बात करेंगे Types Of Coelom की। उससे पहले एक बार सिलोम को इस फिगर के अकॉर्डिंग भी समझ लीजिए। बहुत लोगों को ये क्लियर हो ही नहीं पाता है कि मतलब सिलोम कहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से भी क्लियर कर देता हूँ आपको। ये रहा हमारी बॉडी, ठीक है। ये बॉडी का एलिमेंट्री कैनाल वाला पार्ट, ये दिख रहा है ना आपको एलिमेंट्री कैनाल। तो ये रहा एलिमेंट्री कैनाल, ये है आपकी बॉडी वॉल, और इनके जो बीच का ये स्पेस है जो खाली है, यहाँ पे ही जो आपके बॉडी के अंदर जो आपके इंटरनल ऑर्गन होते हैं वो यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। तो ये जो खाली स्पेस है यही क्या है आपका बॉडी कैविटी या कह लीजिए सिलोम होता है। ये रही आपकी बॉडी वॉल, और आपको पता है कि ये जो आपका ये वाला जो पार्ट है, जो आपका डाइजेस्टिव वाला पार्ट होता है, ये क्या है, यही आपका एलिमेंट्री कैनाल है। पता नहीं होगा तो मैं दिखा देता हूँ। ये रहा आपका फिगर, ये जो इसमें जो जो दिख रहा है वो सब एलिमेंट्री कैनाल के अंतर्गत आता है। तो ये रहा आपका एलिमेंट्री कैनाल, ये रही आपकी बॉडी वॉल यानी कि आपकी सबसे बाहरी लेयर यानी कि आपका स्किन, और इनके बीच में जो स्पेस यहाँ पे प्रेजेंट है जहाँ पे इंटरनल ऑर्गन रहते हैं, यही आपकी बॉडी कैविटी या सिलोम है। चाहे आप इस साइड की बात करें चाहे आप इस साइड की बात करें, ये जो खाली स्पेस है यही आपकी बॉडी कैविटी है। उम्मीद करता हूँ आपके मन में कोई अब डाउट बचेगा ही नहीं। हर तरीके से समझा दिया, इस तरीके के फिगर के हिसाब से समझा दिया और बॉडी के भी हिसाब से समझा दिया कि ये चीज़ कहाँ पे अरेंज रहती है। कुछ लोग को उस फिगर से समझने के बाद भी उतने अच्छे से समझ में नहीं आता, उस फिगर के अकॉर्डिंग भी बताया कि उस फिगर में सबसे अंदर क्या है, ये आपका एलिमेंट्री कैनाल है। सबसे बाहर जो स्किन वाली लेयर है यानी कि जो आपका एक्टोडर्म है वही क्या है, बॉडी वॉल है, सबसे बाहरी लेयर है। तो इनके बीच में ही सिलोम, ये जो आपको यहाँ पे दिख रहा है लाइन करके लिखा हुआ, यही आपका क्या है, सिलोम है। उम्मीद करता हूँ कोई डाउट नहीं है। अब हम Types Of Coelom को देखेंगे। तो देखिए सिलोम के प्रेजेंस और उसकी एब्सेंस के ही बेस पे एनिमल को क्लासिफाइड किया जाता है। तो उसी के बेस पे इनको तीन प्रकार में बांटा गया है। अब उस तीनों प्रकार को हम एक एक करके देख लेते हैं। पहले तो एक साथ ही इन तीनों को समझ लीजिए। ये रहा आपका ए सिलोमेट, ये रहा आपका सीलोमेट और ये रहा आपका स्यूडो सीलोमेट, ठीक है। इन तीनों में क्या अंतर है पहले यहीं पे समझ के यहीं पे इसकी कहानी ख़त्म कर दीजिए। देखिए इसमें भी जो सबसे बाहरी लेयर होती है वो एक्टोडर्म की होती है, जो कि आपका समझ रहे हैं जो आपकी स्किन वाली लेयर है। उसके जो अंदर जो मीसोडर्म की लेयर है वो यानी कि मसल्स वाली लेयर है, और जो सबसे अंदर वाली लेयर है जो यहाँ वाली है वो आपकी इंडोडर्म है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि ए सिलोमेट में भी वही सब लेयर है और आपकी सिलोमेट में भी वही सब लेयर है, लेकिन आप ये देख सकते हैं कि आपके एसिलोमेट में आपकी जो मीसोडर्म है और फिर एंडोडर्म है, इनके बीच में आपका सिलोम प्रेजेंट नहीं होता है। लेकिन सिलोमेट में जो आपका है उसमें आपके मीसोडर्म और एंडोडर्म के बीच में ही आपका सिलोम प्रेजेंट होता है, और वो भी ट्रू सिलोम प्रेजेंट होता है, बिल्कुल ट्रू। अभी आपको हम समझाएंगे कि ट्रू सिलोम और फॉल्स सिलोम क्या होता है। तो देखिए इसके अंदर ट्रू सिलोम पाया जाता है और जो आपका स्यूडो सिलोमेट है इसके अंदर फॉल्स सिलोम पाया जाता है, और उसी फॉल्स सिलोम को ही स्यूडो सिलोम कहते हैं। इसमें भी वही वही चीज़ें हैं, डाइजेस्टिव कैविटी या कह सकते हैं एलिमेंट्री कैनाल इन सभी के अंदर पाया जाता है। तो आप कह सकते हैं कि एसिलोमेट में एलिमेंट्री कैनाल और जो आपकी बॉडी वॉल है यानी कि एक्टोडर्म है उनके बीच में सिलोम प्रेजेंट नहीं होता है। सिलोमेट में एलिमेंट्री कैनाल और बॉडी वॉल के बीच में सिलोम प्रेजेंट होता है, और आपका जो स्यूडोसिलोमेट है इसमें एलिमेंट्री कैनाल या डाइजेस्टिव ट्रैक्ट जो भी आप कह लीजिए और एक्टोडर्म के बीच में आपका फॉल्स सिलोम प्रेजेंट होता है, यानी कि गलत सिलोम प्रेजेंट होता है। आप इस तरीके से समझ सकते हैं। अभी ट्रू फॉल्स क्या है वो हम आपको समझाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें आपको पहले मोटा-मोटा समझ में आ गया होगा। अब पार्ट पार्ट करके एक एक के बारे में समझते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे ए सिलोमेट क्या कह रहा है। चलिए, तो ये आपका ए सिलोमेट देख रहे हैं। अब इसको देखिए समझा रहा हूँ। अब एक सिलोमेट को समझा रहा हूँ। ये जो आपकी सबसे बाहरी लेयर है वो क्या है, बॉडी कवरिंग है, यानी कि आपकी स्किन वाली लेयर है। जो आपके इसके अंदर वाली लेयर है वो आपकी मीसोडर्म वाली लेयर है। जो सबसे अंदर वाली लेयर है वो आपकी इंडोडर्म या डाइजेस्टिव ट्रैक्ट कह सकते हैं या एलिमेंट्री कैनाल कह सकते हैं। ये समझ में आ गया। तो इनके अंदर जिस तरीके से बॉडी कैविटी बाकी सभी में प्रेजेंट रहता है वैसे इसमें प्रेजेंट नहीं रहता है, ठीक है। तो जब यहाँ पे बॉडी कैविटी प्रेजेंट नहीं रहती है तो बॉडी कैविटी में एक क्या था, या कह लीजिए जो सीलोम में एक क्या था, एक फ्लूइड भरा हुआ था, जिसकी वजह से जो इंटरनल ऑर्गन है वो ज़्यादा मोशन नहीं करते थे, हिलते डुलते नहीं हैं, इस तरीके की चीज़ें नहीं होती हैं। तो अगर इसमें वो चीज़ अब्सेंट है, नहीं प्रेजेंट है, सिलोम नहीं पाया जाता है, तो ऐसी स्थिति में जो इनके अंदर ऑर्गन प्रेजेंट रहते होंगे वो हिलते डुलते नहीं होंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं हिलते डुलते। उसकी वजह है कि जो इसके अंदर क्या पाया जाता है, पैरेन्काइमा पाया जाता है, और वही पैरेन्काइमा जो इनके अंदर इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं उनको हिलने डुलने से रोकते हैं, मना करते हैं। कौन रोकता है? पैरेन्काइमा। वही पैरेन्काइमा इनको हिलने डुलने से रोकता है। और इसी चीज़ को ऐसे भी कहा जाता है कि जो आपका एक्टोडर्म है और जो आपका इंडोडर्म है, तो एक्टोडर्म सबसे बाहरी लेयर है, इंडोडर्म सबसे अंदर वाली लेयर है। तो इन दोनों लेयर के जो बीच का जो स्थान है उसको ही ब्लास्टोकोल कहते हैं, और इसी ब्लास्टोकोल में ही क्या भरा होता है, इसी में आपका पैरेन्काइमा भरा होता है। उम्मीद करता हूं आपको मन में कोई डाउट नहीं होगा। फिर से समझ लीजिए, एक्टोडर्म यानी कि सबसे बाहरी लेयर और सबसे भीतरी जो लेयर है यानी कि इंडोडर्म, इनके बीच का जो डिस्टेंस है, ये जो खाली पार्ट है या जो भी कह लीजिए, इसी दूरी को ही ब्लास्टोकोल कहते हैं। और इसी ब्लास्टोकोल वाली दूरी में ही पैरेन्काइमा फिल होता है, भरा हुआ होता है, जिसकी वजह से जो इसके इंटरनल ऑर्गन होते हैं वो मूवमेंट नहीं कर पाते हैं, एक जगह पे स्थिर रहते हैं। उम्मीद करता हूँ बात समझ में आ गई होगी। अब इसी चीज़ को थोड़ा फारसी लैंग्वेज में पढ़ देते हैं। Acoelomates have no coelomic cavity, यानी कि इसके अंदर सिलोम नहीं पाया जाता है, बॉडी कैविटी नहीं पाई जाती है। The space around the internal organ is completely filled by parenchyma. जो आपके इंटरनल ऑर्गन होते हैं उसके आसपास का जो स्पेस होता है वो पैरेन्काइमा से ही पूरी तरीके से भरा होता है, फिल्ड रहता है, ठीक है। जिससे ये प्रूफ हो जाता है कि इसके इस इंटरनल ऑर्गन के आसपास कोई भी बॉडी कैविटी प्रेजेंट नहीं होती है, सिलोम प्रेजेंट नहीं होता है। वही लिखा हुआ है, hence there is a no body cavity surrounding the internal organs, parenchyma restricted the movement of the internal organ. मैंने आपको बता ही दिया था कि जो पैरेन्काइमा है वही इंटरनल ऑर्गन के मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट करता है, मना करता है। Acoelomates has a lack of fluid, uh, fluid filled body cavity between the body wall and the digestive tract. वही मैंने बताया ना आपको, आपके इंटरनल ऑर्गन, आपके जो आपका, माफ़ कीजिएगा, जो आपका एलिमेंट्री कैनाल है और जो आपका एक्टोडर्म है यानी कि जो सबसे बाहरी लेयर है, उनके बीच में जो फ्लूइड फील्ड बॉडी होती है, बॉडी कैविटी होती है, वो इनके बीच में नहीं पाई जाती है। और जब वो चीज़ नहीं पाई जाती है तो अगर आपको किसी बाहर से कोई फोर्स लगता है, कोई क्रशिंग फोर्स बाहर से अप्लाई किया जाता है, तो इससे जो आपके अंदर प्रेजेंट ऑर्गन है, इंटरनल ऑर्गन है, उसकी प्रोटेक्शन नहीं हो पाती है, उसकी सुरक्षा नहीं हो पाती है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये सारी चीज़ें आप समझ गए होंगे। ये रहे आपके कुछ एग्जाम्पल, एग्जाम्पल आप पढ़ लीजिएगा, पढ़ने में हमारा टाइम वेस्ट बहुत हो रहा है, वरना टाइम आज का बीस मिनट बीत जाएगा। चलिए अब देखते हैं क्या है आपका स्यूडोसिलोमेट्स, क्या कह रहा है उसको समझिए। सेम कंडीशन है, ये रहा फिगर, इसमें कट करके दिखाया गया है। जब कट करने पे हमको कुछ ऐसा प्राप्त होगा और इसको जब एक्सप्लेन किया गया है तो ये सबसे बाहरी लेयर यानी कि एक्टोडर्म हो गई, ये आपकी मसल्स वाली लेयर आपकी मीसोडर्म हो गई, ये सबसे अंदर वाली लेयर यानी कि आपकी इंडोडर्म हो गई, और इनके बीच में ही क्या प्रेजेंट होता है, स्यूडोसिलोम प्रेजेंट होता है, यानी कि फॉल्स सिलोम प्रेजेंट होता है, ये सही में प्रेजेंट नहीं होता है। <laughs> वही चीज़ें लिखी भी है, true coelom is not present, the blastocoel is partly filled by mesodermal cell. जो आपका ब्लास्टो मतलब ब्लास्टकोल होता है, मैंने आपको बताया था ना कि आपके बाहरी लेयर और आपकी भीतरी लेयर यानी कि एक्टोडर्म और एंडोडर्म के जो बीच का ये दूरी है, ये जो डिस्टेंस है, इसे ही क्या कहते हैं, आपका ब्लास्टोकोल कहते हैं, ठीक है। आप ऐसे समझ सकते हैं, वो आपकी बहुत हल्के रूप से, आंशिक रूप से, थोड़ी रूप से आप कह सकते हैं, वो मीसोडर्मल सेल से फिल होती है, ठीक है। यानी कि कह सकते हैं ऊपर ऊपर आपकी जो आपकी बॉडी वॉल है उसी तरफ में ये मीसोडर्मल सेल से फिल्ड होती है, ठीक। और और जो इसमें जो फॉल्स बॉडी कैविटी पाई जाती है वो जो है वो सिर्फ जो मीसोडर्म की लेयर है उससे सिर्फ बाहर बाहर से घिरी रहती है। यानी कि जो आपका बॉडी वॉल के साइड में आपका जो मीसोडर्म है, ये आपका क्या है, ये आपका सीलोम है या कह सकते हैं बॉडी कैविटी है। तो ये सिर्फ मीसोडर्म से बाहर बाहर की तरफ से ये इससे घिरी रहती है। अंदर की तरफ से यानी कि जो आपका एंडोडर्म वाला पार्ट है या जो आपका ये गट वाला पार्ट है, इस तरफ से ये आपकी मीसोडर्मल सेल से या मीसोडर्म से नहीं घिरी हुई होती है। इसी वजह से इसे फॉल्स सिलोम कहते हैं। फिगर के माध्यम से और अच्छे से समझा पाऊंगा, ध्यान से फिगर देखिए। ये जो आपका फिगर देख रहे हैं ये आपका सिलोमेट का है, जहाँ पे सिलोम ट्रू सिलोम प्रेजेंट होता है, और ये आपका स्यूडो सिलोमेट का है जहाँ पे फॉल्स सिलोम प्रेजेंट होता है। इनके बीच में आपको कलर का देखिए, ध्यान समझिए, कलर वाले से ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा आपको। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें ये जो ग्रीन वाला कलर है यही आपका मीसोडर्म है। ये इस बॉडी कैविटी को ऊपर से भी घेरा है और ये नीचे जो गट वाला पार्ट है या जो आपको एलिमेंट्री कैनाल या इंडोडर्म वाला पार्ट है यहाँ से भी घिरा हुआ है। तो इसमें मीसोडर्म ऊपर से भी बॉडी कैविटी या सीलोम को घेरी रहती है और नीचे से भी घेरी रहती है। इसी वजह से इसे ट्रू सिलोम कहा जाता है। यानी ट्रू सिलोम का मतलब क्या होता है कि अगर वो मीसोडर्म से ऊपर से भी घिरी हो और अगर नीचे से भी घिरी हो तो ऐसी कंडीशन में जो सिलोम होता है उसे हम ट्रू सिलोम कहते हैं। लेकिन स्यूडोसिलोमेट के अंदर फॉल्स सिलोम पाया जाता है। फॉल्स सिलोम का मतलब ये होता है कि ये मीसोडर्म की लेयर से ये जो बॉडी कैविटी है या जो सिलोम है वो सिर्फ एक ही साइड से घिरा होता है, एक ही साइड से, बॉडी वॉल के साइड से ही ये मीसोडर्म की लेयर से घिरा होता है। अंदर की साइड यानी कि गट वाला साइड या एलिमेंट्री कैनाल वाले साइड से ये नहीं घिरा होता है, इसी वजह से ये फॉल्स सिलोम कहा जाता है। उम्मीद करता हूँ पूरी चीज़ समझ में आई होगी। तो यहीं पे आज की कहानी ख़त्म करते हैं। अगली वीडियो में इनके जो और टॉपिक्स हैं उनको भी मैं एक्सप्लेन करूंगा, वहाँ पे इसका किस तरीके से डेवलपमेंट हुआ है, किस तरीके से सिलोम का एवोल्यूशन हुआ है, वो सब टॉपिक्स को समझेंगे और एक बार इस पूरे टॉपिक को अगली वीडियो में रिवाइज भी कर लेंगे ताकि आप आसानी से पूरी चीज़ एक बार में समझ जाए। उम्मीद करता हूँ आपके मन में कोई डाउट तो नहीं बचा होगा। मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है आपको। अब जो मैंने एक नहीं बताया है वो भी आप समझ चुके होंगे, जिसका नाम है सीलोमेट, वो भी आप आज के इतने एक्सप्लेनेशन से समझ गए होंगे कि वहाँ पे ट्रू सिलोम प्रेजेंट होता है, यही उसकी खासियत है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब किया करिए। आपके कमेंट मेरे को बहुत खुशी देते हैं कि मैं फिर से खुशी खुशी एक वीडियो बनाने के लिए फिर से तैयार हो जाऊँ। तो ठीक है, टाटा बाय बाय।